हेलो गाइस मेरा नाम है snidmist और आज का जो वीडियो है वो हिंदी में होने वाला है। तो आज का वीडियो हिंदी में होने की एक्चुअली एक खास वजह है क्योंकि जो Beyblade हम आज अनबॉक्स करने वाले हैं वो भी बहुत ही खास है। तो ऐसे टाइप के बेब्लेड्स मैंने पहले भी अनबॉक्स किए हैं, वो वीडियो काफ़ी ही फेमस हुए थे और मेरे इंटेंशंस वो वीडियो बना के खाली मस्ती मजाक के लिए थे, तो ऐसे कोई गलत इंटेंशंस तो मेरे थे नहीं। तो इसीलिए क्योंकि आपको ऐसे वीडियोस पसंद आते हैं तो मैंने सोचा क्यों ना और ऐसे वीडियोस बनाए जाए। तो आज का Beyblade जो हम अनबॉक्स करने वाले हैं वो है world spriggan और वो है फ्लेम brand का। तो आज का Beyblade एक फेक Beyblade है और ये Beyblade जो आता है वो आता है यूनाइट डैश और टू बी चेसी के साथ। ये बी वन सेवेंटी टू है। तो बॉक्स एक्चुअली काफ़ी अच्छा है ये टाइम, क्योंकि अगर आपने मेरे लॉर्ड spriggan fake Unboxing देखी होगी तो उसमें जो बॉक्स था, बाबा रे बाबा, वो बॉक्स के तो हालत ख़राब थी। तो पर ये बॉक्स काफ़ी हद तक बॉक्स लग रहा है, पर डैमेज तो बहुत ज़्यादा है और Beyblade तो अंदर ऐसे देखो कि मानो ऐसे ही बस ठूस दिया हुआ अंदर Beyblade. तो आप देख सकते हैं इसकी एमआरपी प्राइस यूनिट जो है वो दो हज़ार रुपये है। तो दो हज़ार में तो आ, मैं ओरिजिनल वाला बेच देता हूँ, बट ये जो है अमेज़ॉन पे हमें लगभग 800 के अराउंड मिलता है। तो मैंने सोचा कि ऐसे ही टाइम पास के लिए हम अनबॉक्स करें ये Beyblade को, क्योंकि मैंने लॉर्ड भी अनबॉक्स किया था, लॉर्ड spriggan. तो ये जो Beyblade है वो भी स्टैंडर्ड पार्ट सेम जो ओरिजिनल है उसे ही वैसे ही पार्ट्स के साथ आता है। और चलिए अनबॉक्स करते हैं ये Beyblade. तो बॉक्स और की चिंता तो हमें है नहीं, तो हम तो सीधा फाड़ के निकालेंगे Beyblade को। हाँ, बस हो गया, बस हो गया, इतना बस फाड़ के निकालना। तो लॉन्चर आप देख सकते हैं इनका ये तो भारी सिस्टम है कि कोई भी Beyblade हो लॉन्चर तो ये ज़रूर प्रोवाइड करते हैं। तो ये एक लॉन्चर है एल आर लॉन्चर, जो कि बिल्कुल ही फर्स्ट जनरेशन का लॉन्चर है, ना कि फर्स्ट जनरेशन हम बोल सकते हैं spriggan रेक्वियम, तो गॉड जनरेशन के लॉन्चर्स मिलते हैं यहाँ पे। काफ़ी ही घटिया किस्म के लॉन्चर्स होते हैं ये, तो डेफिनेटली इनके बारे में बात करना एकदम बेकार है। तो इसे तो हम साइड में रखते हैं और ये बॉक्स जो हमने फाड़ दिया है उसे भी साइड में रखते हैं। तो सबसे पहले तो बात करते हैं, वाह, ये भाई लोग भी स्टिकर्स अच्छे से देते हैं, तो सब स्टिकर्स है, बट हम ने आज तक कभी ये स्टिकर्स अप्लाई नहीं किए इस Beyblade पे, कोई भी फेक पे। और ये जो पैकिंग इनकी आती है वो एकदम ही वो चीटोस के पैक्स थे ना, चीटोस आते थे खाने की चीज़, उसमें वो टैजोज और आते थे, वो ऐसे पैक्स में आते थे, उनका ही बड़ा वर्जन है ये। तो वैसे मोनाको के पैकिंग में ये बेब्लेड्स आते हैं। तो देखते हैं इनकी क्वालिटी अब कैसी है।
इन कंपैरिजन टू हमारे टकाराटोमी भैया। तो ये प्लास्टिक बॉक्स भी बाजू में, रैपर बाजू में रखते हैं और ये जो है वो चिप है। तो यार बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन है, मैं बोलता हूँ। चलिए कंपेयर करते हैं साइड बाय साइड। ये टकाराटोमी का चिप है और ये फ्लेम का चिप है। तो टकाराटोमी का चिप जो है उनके ऊपर जो ग्लॉस है वो कम है, तो उसकी वजह से एक्चुअली एक ज़्यादा मैट टाइप फिनिश आता है टकाराटोमी के चिप्स पे, वेर इनके जो चिप्स है उन पे एक ग्लॉस टाइप का फिनिश है। बुरा तो कोई भी नहीं है, बट डिटेलिंग भी काफ़ी माइन्यूट हद तक इन्होंने कॉपी की है, आप देख सकते हैं। तो यार ज़्यादा टाइम तक नहीं रखता हूँ, कहीं मेरा फेक और रियल एक्सचेंज ना हो जाए। तो ये थी हमारी चिप की कंपैरिजन। तो बाकी हम भी कंपैरिजन एक बार कर ही लेते हैं। तो ये है ड्राइवर हमारा जो है ओरिजिनल world spriggan के साथ एक डैश ड्राइवर आता है, यूनाइट डैश। और यहाँ पे तो यार इन्होंने हद कर दी है। तो ये तो सादा यूनाइट ड्राइवर है जो पहले इसमें आता है, तो ये तो काफ़ी हद तक डिसअपॉइंटमेंट है। बट हमने ये लॉर्ड spriggan में भी देखा था कि जो टीथ है, सॉरी जो स्प्रिंग है इनकी, वो कभी भी उतनी स्ट्रांग नहीं होती। तो ड्राइवर के मामले में ऑब्वियसली फेक्स अभी तक उतने डेवलप नहीं हुए हैं। और चलिए आगे जाके देखते हैं इनके लेयर के बारे में, जो कि ओके हम सेफ्टी के लिए ओरिजिनल वाला ये साइड पकड़ते हैं और फेक वाला ये साइड पे। तो ये क्लियर कट डिफरेंस तो है इसमें, इनमें भी है वो स्प्रिंग मैकेनिज्म इनमें भी है, ओरिजिनल में भी है। तो काफ़ी सही है भैया, कॉपी तो बहुत ही उम्दा करते हैं ये। बट यहाँ पे कलरेशन का इतना भी डिफरेंस नहीं है, ओरिएंटेशन थोड़ा सा अलग है, बट इतना कुछ खास डिफरेंस तो है नहीं। पीछे के साइड पे अगर हम देखेंगे तो भी काफ़ी हद तक बहुत ही 90% अच्छी कॉपी की है, तो ये ओरिजिनल ही है। और फाइनली हम चैसी को कंपेयर करते हैं तो भाई ये मैंने लॉर्ड spriggan के टाइम पे भी बोला था, इन इन्होंने जो ऑब्वियसली मेटल जो ये यूज़ करते हैं, जो भी है lead infused metal and all, जो भी हार्मफुल है, मैं कभी भी फेक्स को प्रमोट नहीं करूंगा और ऐसे नहीं बोलूंगा कि आप फेक बेब्लेड्स बाय करो, बट कसम से जो वेट है इन दोनों में, अभी मेरा वेइंग स्केल तो है नहीं, बट वेट का समांतर जो है वो बहुत हद तक है और बहुत ही सेम वेट पे है दोनों भी चैसीज। तो काफ़ी बढ़िया काम कर रहे हैं यार। ओरिजिनल में अगर उतर आए तो क्या ही बात है बट लाइसेंस तो नहीं है ये चीज़ों का। हैसब्रो जैसे कुछ करना होगा इन्हें भी। बट मेरे को नहीं लगता, मुझे तो लगता है ये फेक बेब्लेड्स बना के ही आ, खुश है अपना छोटा मोटा धंधा करके क्योंकि आ, ये जो बेब्लेड्स है ना वो बहुत अलग अलग जगहों पे भी बिकते हैं। तो ये जाता कैसे है? ओके तो हमारे पास मोड चेंजिंग भी है इसमें तो आप देख सकते हैं वो राइट लेफ़्ट हो रहा है। तो हम चलिए एक बार ये फिट करके बस एक बार हमने एक चिप फिट कर ली है और हम चैसी में चलिए डालते हैं। अरे वाह! फिटिंग तो बहुत ही अच्छी है ये Beyblade की भी। यहाँ पे इनके स्क्रूज भी आप देख सकते हैं तो ये सादे स्क्रूज होते हैं, ना कि वो थ्री शेप्ड फ्लैट ड्राइवर वाले स्क्रूज। तो आप देख सकते हैं यार Beyblade तो काफ़ी हद तक अच्छा है, ऐसे कुछ बुरा तो मैं बोल नहीं सकता। चलिए हम अपने ओरिजिनल को भी एक बार सेट कर लेते हैं और directly side by side comparison हो जाए तो आपको भी एक क्लियर आइडिया मिल जाएगी कि फेक और रियल में क्या फ़र्क है। तो ये जो है, इस हाथ में मैंने रियल पकड़ा है और ये फेक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं जैसे जनरेशन्स बढ़ रही है आगे, इनके जो कॉपी करने की क्षमता है और जो हद है, वो दिन भर दिन जनरेशन बाय जनरेशन बढ़ती जा रही है और एक्यूरेसी तो क्या ही बोलूँ अब मैं, बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। मतलब एक हद तक कि हम कंफ्यूज ना हो जाए कौन सा फेक है और कौन सा रियल है। वेट्स के मामले में भी पहले क्या होता था कि जो फेक्स थे वो लाइट वेट थे और जो ओरिजिनल्स थे वो हैवी थे, बट अभी तो वो भी नहीं रहा। अभी ओरिजिनल्स और फेक्स तो सेम वेट के हो चुके हैं। बट मैं फिर यही कहूँगा कि जान के साथ खेल के कोई मतलब नहीं, क्योंकि फेक्स में जो मेटल यूज़ होता है वो काफ़ी हद तक जानलेवा हो सकता है हमारे सेहत के लिए। तो मैं कभी भी प्रमोट नहीं करूंगा, जैसी बस मस्ती मजाक के लिए मैं ये वीडियोस बनाता हूँ आपके एंटरटेनमेंट के लिए, फेक्स को अनबॉक्स करके, क्योंकि इन पे जितने भी आप पैसे डालोगे वो एक्चुअली देखा जाएगा तो व्यर्थ ही है। अगर आप आठ सौ रुपये डाल सकते हो तो हज़ार बारह सौ में गुड कंडीशन भी मिलते हैं। मैं खुद सेल करता हूँ स्पार्किंग के बेब्लेड्स, तो आप वहाँ से भी ले सकते हैं मेरे से। इनमें पैसे डालने के अलावा तो देख सकते हैं यार, Beyblade तो है अच्छा, बट मैं मानता नहीं कि ये बेब्लेड्स बाय करने चाहिए हमें। तो देख ही सकते हैं आप एक बार, हम ऐसी स्टेडियम तो ज़रूरी नहीं इनके लिए, इनको कौन स्टेडियम देगा।
लॉन्चर की ये भी बहुत अच्छी है तो एक बार लॉन्च करके देखते हैं। भाई लॉन्चर अच्छा है बट पसंद नहीं है मुझे। ये ये जो लॉन्चर्स है ना रिपकॉर्ड वाले, ये बहुत ही घटिया और ओल्ड स्कूल टाइप के लॉन्चर्स है अब। बट Beyblade का बैलेंस और जो स्टेबिलिटी है वो एकदम ही रियल world spriggan जैसे और आप देख सकते हैं कि ये जो है वो भी फ्री स्पिनिंग है, जैसे कि रियल world spriggan में है तो काफ़ी हद तक उन्होंने चीज़ें कॉपी कर ली है। ये भी जो टिप है वो भी रबर की बनी हुई है ना कि प्लास्टिक की। तो I think आगे जाके ये लोग कुछ अलग कर दिखाए। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता आपको वीडियो पसंद आई हो और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों को इस फेक Unboxing को देखने के लिए, मस्ती के लिए। और आज के लिए बस इतना ही। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर गाइस और बाय बाय।